नमस्कार, आज मैं आपके सामने निष्ठा जो दीक्षा app के अंडर कोर्सेज चल रहे हैं उनके बारे में बताना चाहता हूँ कि वो ऐप जो है NISHTHA training course जो है वो कैसे चलेगा। <clears throat> जैसा कि हम जानते हैं कि National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement, it is an initiative to build capacity of teachers and school principals at the elementary stage. The program aims to build the capacities of around 42 lakh participants, covering all teachers and heads of schools at the elementary level. In all the government schools, faculty members of state councils of educational research and training, district institutes of education and training, block resource coordinators and cluster resource coordinators in all states and UTs. So, मैं अब आपसे डिस्कस करता हूँ कि सबसे पहले आपने प्ले स्टोर में जाना है। तो प्ले स्टोर में जब आप जाएंगे तो आपने वहाँ पे दीक्षा app को डाउनलोड करना है। तो यदि आपने दीक्षा app डाउनलोड नहीं की है तो आप दीक्षा app डाउनलोड करें, और यदि आपने की है तो दीक्षा app डाउनलोड करके उसे ओपन करें। तो उसे जब आप दीक्षा app को ओपन करेंगे तो इस प्रकार की स्क्रीन आपके पास सामने आएगी और उसके बाद आपने दीक्षा app जब ओपन करी तो उसके बाद आपने लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है और लैंग्वेज जो आपकी होगी वो इंग्लिश आप सिलेक्ट करेंगे। और इसके बाद आप लिखेंगे, उसमें टिक करेंगे कि आप टीचर का ऑप्शन जो है उसे टिक करेंगे। टीचर का ऑप्शन टिक करने के बाद आपके पास ये वाला ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप स्टेट बोर्ड जो भी है सिलेक्ट जो बोर्ड करना है वो आप सिलेक्ट करेंगे। और जैसे कि इस प्रकार से आपके पास अलग-अलग जो स्टेट्स हैं उनके बोर्ड्स के नाम आएंगे विद स्टेट, तो वो आपने वहाँ पे टिक करना है। जैसे मैंने यहाँ पे state Jammu and Kashmir tick की, अब इसको सबमिट किया और ये देखिए आपके सामने दिख रहा है कि स्टेट जम्मू एंड कश्मीर, और फिर नीचे का ऑप्शन जो है मीडियम, यहाँ पे आपने मीडियम सेलेक्ट करना है। तो ये यहाँ पे मीडियम जो मैंने सेलेक्ट किया वो इंग्लिश किया। अब इसके बाद आप नेक्स्ट में क्लासेस आएंगी, तो आपने फर्स्ट से लेके टेंथ तक जो क्लासेस हैं उनको टिक करना है, देखिए इस प्रकार से। और उसके बाद फिर से आपने सबमिट करना है और जब सबमिट करेंगे आप तो उसके बाद में इस प्रकार से स्क्रीन आपको नज़र आएगी। फिर आपने नीचे कंटिन्यू बटन जो है उसको दबाना है और जब आप कंटिन्यू बटन दबाएंगे तो उसके बाद में ये वाली स्क्रीन अगर आपके कंप्यूटर लैपटॉप या कंप्यूटर पे या आपके मोबाइल पे अगर आती है तो इसको आपने क्रॉस करना है। और इसके बाद आपके पास ये वाला ऐसा जो है पिक्चर नज़र आएगी। इसमें सबसे नीचे राइट साइड में प्रोफाइल लिखा हुआ है, वहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो जब आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो आपने प्रोफाइल में जाके लॉगिन करना है और प्रोफाइल पे लॉगिन जब आप करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने स्क्रीन आएगी। तो यहाँ पे यदि आप आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो आप अपना जो भी ईमेल एड्रेस या मोबाइल नंबर आप लिख सकते हैं, जो भी आपका एड्रेस है। और यदि आप यहाँ रजिस्टर नहीं हो तो नीचे देखिए लॉगिन के नीचे लिखा हुआ है रजिस्टर हेयर। तो रजिस्टर करने से पहले आपके पास कुछ जो डिटेल आपकी वो आपने फीड करनी है। जैसे इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन आएगी। सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है, फिर अपना एक मोबाइल नंबर लिखना है। वो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए क्योंकि आपको ओटीपी आएगा, फिर वो ओटीपी आपने इसमें इंसर्ट करना है। और साथ में एक तो अपना नाम और मोबाइल नंबर के साथ में आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड जो है वो आप उसमें एक वर्ड जो है वो फर्स्ट वर्ड जो है वो कैपिटल होगा और उसमें आप जैसे मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको कहता हूँ, जैसे Bhalra at the rate of one two three, इसी तरीके से आप कुछ और भी रख सकते हैं। तो जब आपने ये रख दिया और अपना जो रजिस्ट्रेशन जो है वो कर दी, और यदि आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो आपने अपना मेल जो भी फ़ोन नंबर अगर यदि आपने लिखा है, फ़ोन नंबर और पासवर्ड फीड करना है। और ये जो थर्ड ऑप्शन में आपको स्क्रीन नज़र आ रही है, we are getting things ready please wait, तो उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से जो है वो डिटेल्स आएंगी। और यहाँ पे आपने जो भरना है वो अपनी ईमेल आईडी भरनी है और ईमेल आईडी के साथ में आपने अपने इंस्टीट्यूशन का नाम, जहाँ पे भी आप पोस्टेड हैं उसका नाम लिखना है और साथ में यू डाइस कोड लिखना है। स्कूल का जो यू डाइस कोड होता है वो भी आपको मालूम होना चाहिए, तो वो आपने भरने के बाद इसे सबमिट करना है। और जब यू डाइस कोड आप सबमिट करते हैं तो आपकी जो ईमेल आईडी आपने यहाँ लिखी होती है उसको वैलिडेशन होती है उसकी, तो मीन्स उसमें एक ओटीपी आपकी मेल में आएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पे इंसर्ट करना कंफर्म करने के लिए कि आपकी मेल जो है एक किस्म की वेरिफिकेशन है। तो वो आपने ओटीपी जो है वो यहाँ पे देखिए एक आपको दिख रहा है वेरीफाई ईमेल एड्रेस ऐसा आएगा आपको। तो आपने इसमें जो है ये ओटीपी जो है ये ऑलरेडी आपकी मेल में आ चुका होगा। अगर मेल में आपको नहीं दिखता तो आपने एक बार रिफ़्रेश करना मेल को, तुरंत आ जाता, विद इन अ सेकेंड्स जो है ये आपको आ जाता है। और आपने उसको यहाँ पे मतलब फीड करने के बाद उसे सबमिट करना है।
और फिर जब आपने उसको सबमिट कर दिया, ये देखिए जैसे मुझे ओटीपी आया और मैंने ये फीड किया, देन आपको सबमिट करना है। और इसके बाद इसके बाद आपने I am, तो ये आपके पास इस तरीके का कैप्शन आएगा। तो इसमें आपको अपनी डिटेल्स जो है वो फिर से फीड करनी है कि आप टीचर हैं क्या हैं। तो जब आपके पास डिटेल्स आपने जो है, जैसे मैंने ये टीचर जो है ये लिख दिया और इसे सबमिट कर दिया। और इसके बाद आपने अपना जो है स्टेट को टिक करना है, जैसे मैंने जम्मू एंड कश्मीर जो है वो टिक किया और इसके बाद आपने सबमिट करना है। और फिर इसके बाद आपके पास इस तरीके की डिटेल सामने आएगी जिसमें आपका यूडाइस कोड, इंस्टीट्यूशन का name, mail address, phone number और जो district along with state है आपका जो नाम है, साथ में आप जो है टीचर हैं, लेक्चरर हैं, मास्टर हैं, जो भी हैं वो लिखा आएगा। तो इसके बाद में आपने जो है आपका जो आईडी प्रूफ मांगा जाता है, जो एक पर्सनल आईडी होती है एम्प्लॉय की, जैसे मैंने इधर B H D E D U लिखा है, जो C P I C code होता है एम्प्लॉय का, वो आपने यहाँ पे भरना। आपके पास यूडाइस कोड और ये अपना पर्सनल आईडी जो है ये भी होना चाहिए। और इसके बाद आपने नीचे एग्री का बटन है, एग्री पे क्लिक करके सबमिट करना है। तो इस तरीके की आपको कैप्शन आएगा। देखिए ग्रीन कलर में लिखा आएगा कि thank you for submitting your details और आपने ओके कर देना है। और इसके बाद में आपको इस तरीके का नज़र आएगा, ये आपका प्रोफाइल है। अब आपका काम जो निष्ठा का काम है वो क्या है कि आपने यहाँ पे कोर्सेज पे जाना है। देखिए नीचे वाली जो लाइन है फर्स्ट लाइब्रेरी है, सेकंड ऑप्शन जो है वो कोर्सेज है। तो कोर्सेज पे आपने क्लिक करना है। जब आप कोर्सेज पे क्लिक करेंगे <coughs> तो ये दो ऑप्शन आपके पास आएंगे और इसके बाद आपने कोर्सेज पे क्लिक करना है। तो कोर्सेज पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने आपके जो मोबाइल है उस पर स्क्रीन पे दिखेगी और ऊपर जो है सर्च ऑप्शन है, आप सिंपली यहाँ पे सर्च कर सकते हैं निष्ठा। तो जैसे ही आप निष्ठा सर्च करेंगे तो आपके पास ये मैंने निष्ठा सर्च किया तो आपके पास जो है इस प्रकार की स्क्रीन नज़र आएंगी। और ये डिफरेंट टाइप्स के जो मॉड्यूल्स हैं जो आपको सिक्सटीन्थ ऑनवर्ड्स हम सबको करने हैं तो वो इस तरीके के आएंगे। तो सिक्सटीन्थ को अगर आप सिक्सटीन्थ ऑनवर्ड इसको करोगे तो इसको खोलने के बाद आपको क्या होगा, या तो आपको वीडियोस आएंगे या ऑडियोज़ होंगे या कुछ क्वेश्चंस होंगे। तो जब आप वीडियोस देख लोगे, उन वीडियोस में एक चीज़ ध्यान रखना कि आज फिफ्टींथ है इसलिए ये चल नहीं रहे, क्योंकि ये सिक्सटीन से चलेंगे। तो उन वीडियोस में आपने उनको पूरा देखना है और उसी के साथ आपका स्कोर भी ऊपर आता जाएगा कि आपने कितने परसेंट ये मॉड्यूल ट्रेनिंग जो है ये कंप्लीट की। तो यदि आप नेक्स्ट करोगे तो आपकी पीछे वाली छूट जाएगी, इसलिए उसको पूरा कंप्लीट होने देना है। और कंप्लीट होके ऑटोमेटिकली वो फिर जब उसने पूरी वो कर दिया तो उसके बाद आपने नेक्स्ट ऑप्शन करना है। तो इस प्रकार से ट्रेनिंग मॉड्यूल्स आपके सामने हैं। तो ये था रजिस्ट्रेशन के बारे में।
मेरा आपको ये देखिए, ये ज्वाइन कोर्स आएगा। तो यहाँ पे जब आप ज्वाइन कोर्स करोगे तो यहाँ पे ज्वाइन कोर्स करने के बाद आपको इस प्रकार से आएगा और कोर्स डिटेल आएंगी और परसेंटेज बता देगा कि कितने परसेंट कोर्स आपने जो है वो कंप्लीट कर दिया। ये था मेरा आपको। यदि आपको कोई इसके बारे में, इससे रिलेटेड कोई दिक्कत आए तो आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं, तो डेफिनेटली मैं आपकी मदद करूँगा। Thank you.